हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ashish gautam के साथ adda247 हमारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और आज है दोस्त 1 अगस्त और 1 अगस्त को हम लोग इंपॉर्टेंट current affairs का डिस्कशन करेंगे। आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए और बनता है क्योंकि कॉमनवेल्थ गेम्स में इंडिया को back to back back to back medals मिल रहे हैं, उन सभी का हम लोग डिटेल में डिस्कशन करेंगे आज। ओके, इवन आज के तो जो एमसीक्यूज भी आपके रहेंगे वो भी खुद में न्यूज रहने वाली, इंपॉर्टेंट न्यूज रहेंगे। तो बहुत कुछ है आज आपके लिए पढ़ने के लिए मेरे भाई, कृपया करके क्लास को आखिरी तक देखिएगा, बहुत कुछ इंपॉर्टेंट आज हम लोग डिस्कशन करने जा रहे हैं। ओके, आज हम लोग thirty first of July and first of August दोनों के current affairs डिस्कस करेंगे। ऐसे एस्पायरेंट जिनका जो bank, ssc, railway, state exam या किसी भी ऐसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जो इन पर आधारित हैं, इनके पैटर्न पर आधारित है, उन सभी के लिए ये सेशन इंपॉर्टेंट बनेगा। चाहे स्टेट पीसीएस हो, चाहे डिफेंस हो, सभी के लिए सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कृपया करके मेरे दोस्त नोट्स, शॉर्ट नोट्स भी आपको बनाने इसके, और इसकी मैं आपको पीडीएफ भी अवेलेबल कराऊंगा। ओके, सो स्टार्ट करते हैं विद the positive thought. बहुत शानदार बात लिखी है कि believe in yourself, anything is possible. Definitely मेरे दोस्त अपने पर ट्रस्ट करिए। मैं अपना एक अनुभव आपके साथ साझा करूंगा मेरे भाई। मैं अपनी जिंदगी में ना परिस्थितियों में इस तरीके से रहता हूं हमेशा, हर दिन, हर दिन मेरे दोस्त इस तरीके की परिस्थितियां रहती हैं। आप उठेंगे गिरेंगे, आप उठेंगे गिरेंगे, आप उठेंगे गिरेंगे, और ये हर किसी के साथ है, आपके साथ है, मेरे साथ है, आपके अड़ोस पड़ोस में माता पिता, बहन भाई, दोस्त यार, हर किसी के जीवन में कहीं ना कहीं इस प्रकार का जीवन मेरे दोस्त चलता रहता है। और इस प्रकार का अगर चल रहा है तो इसका मतलब ही यही है कि हम लोग सही है मेरे दोस्त। जरा समझिएगा, इस प्रकार का जीवन चल रहा है तो इसका मतलब हम लोग सही ट्रैक पे चल रहे हैं। बस हमें यह समझने की जरूरत होती है कि जब भी कभी भी हम लोग बढ़ रहे होते हैं तब हम लोग बहुत अच्छा फील करते हैं, और जब कभी भी डाउन फील, डाउन जा रहे होते हैं मेरे भाई, तब हम लोग खुद को बहुत असहज महसूस करा देते हैं कि यार तू, तेरे पे नहीं होगा, तू नहीं कर पाएगा, you are not capable, you are not able. अरे दोस्त कैसे नहीं पॉसिबल है भाई, कैसे नहीं पॉसिबल है? Each and everything is possible, तुम कुछ भी पा सकते हो, एनीथिंग इज पॉसिबल। अरे भगवान का बनाया हुआ दोस्त हम लोग प्राप्त कर लेते हैं, ये तो इंसान की बनाई हुई चीज है, कैसे नहीं पा सकते बताइए भाई, बताइए ना आप मेरे दोस्त। किसी ने सोचा था कि कोई आकाश की तरफ जाएगा, कोई जमीन के नीचे जाएगा मेरे भाई, पानी में जाएगा, सोचा था क्या? नहीं। सब कुछ सपने होते हैं, सब कुछ सपने होते हैं, उन सपनों, सपनों को हकीकत बनाना पड़ता है, ठीक है। Believe in yourself, anything is possible, everything is possible, you can achieve everything. Okay, खुद पे ट्रस्ट रखिए, खुद पर ट्रस्ट रखिए, मैं इतनी गारंटी दे रहा हूं हर एक चीज आप पा सकते हो। अपने पर ट्रस्ट करना बड़ा जरूरी है। मेरे शब्दों पे गौर फरमाइएगा। आज घर से ले रहा हूं स्वास्थ्य कारणों के चलते मेरे भाई, शनिवार को भी क्लास मैंने घर से ली थी, तो आपसे गुजारिश है कि बस इतनी मेरे दोस्त कि आज सेशन को आज आखिरी तक जरूर देखना, बहुत मजा आने वाला है। ओके, बढ़ते हैं। इसके अलावा आप लोगों के लिए डबल वैलिडिटी मेरे दोस्त जो मंथ एंड थी वो आज के लिए एक दिन के लिए और एक्सटेंड कर दी गई है। काफी ऐसे एस्पायरेंट कल एनरोल नहीं करा पाए थे, तो जिन्होंने भी आज इनरोल कराना है जाके करा लीजिएगा, क्योंकि आज आपको डबल वैलिडिटी जितने भी महापैक है उन पर भी मिल रही है, जितनी भी लाइव क्लासेस उन पर भी मिल रही है, जितने भी वॉरियर मतलब प्रो बैच है मेरे भाई, even each and every batch जितने भी महापैक है उनके ऊपर जितनी लाइव क्लासेस हैं, ओके, इवन उसके अलावा टेस्ट पैक सभी पे डबल वैलिडिटी है। कोड याद रखना अपने भाई का वाई वन सिक्स एट, ओके। इसके बारे में एंड में डिस्कस करेंगे। अब बढ़ते हैं पहले सवाल की तरफ, जरा देखिएगा। Which edition of agricultural census, ध्यान सुनेगा, which edition of agricultural census was launched in the country by Union Minister for Agriculture and Farmer Welfare Narendra Singh Tomar. Simple simple शब्दों में अगर हम लोग बात करें तो कहने का मतलब यह है यहां पर कि जो अभी हाल फिलहाल केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने देश में कृषि जनगणना शुरू करी है, उसको लॉन्च किया है। सवाल यह है यहां पर कि मित्र कौन सा इसका संस्करण है, ओके, कौन सा इसका संस्करण है? फटाफट इसका आंसर करिए मेरे भाई, फटाफट इसका आंसर करिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, अति सुंदर, क्या बात है, वेल डन। चलिए आंसर बनता है यहां पर it is eleventh edition. Maximum लोग आंसर कर रहे हैं इट इज इलेवेंथ एडिशन। अब जरा ध्यान से समझते हैं, और भी काफी कुछ है। Agriculture census is conducted in every five year. ये जो एग्रीकल्चर सेंसस है हर ये पांच साल में कंडक्ट किया जाता है। ये पहली दफा है कि जो डेटा कलेक्शन हुआ है एग्रीकल्चरल सेंसस के लिए, ये स्मार्टफोन और टैबलेट पे कनेक्ट कलेक्ट किया गया है, so that data is available in time. जिससे क्या होगा बेटा, ये अवेलेबल रहेगा टाइम पर। सिंपल शब्दों में पहली दफा स्मार्टफोन और टैबलेट के माध्यम से डेटा कलेक्ट किया गया है। ओके, एग्रीकल्चर सेंसस आपका हर पांच साल में होगा। इस बार जो लॉन्च किया गया है वो आपका इलेवेंथ एडिशन रहा था। कुछ रैंकिंग की जब बात हो रही तो इसमें एक नाम और याद रखना, रोशनी नादर मल्होत्रा का। सर इनकी क्यों बात कर रहे हो, जब ये रैंकिंग की बात हो रही है, एडिशन की बात हो रही है, तो मेरे दोस्त इस पे भी चर्चा कर लेते हैं। रोशनी नादर मल्होत्रा ये इंडिया की सेकंड रिचेस्ट वीमेन बनी है, इंडिया की सेकंड रिचेस्ट वीमेन बनी है। ओके, इस पे जरूर याद रखना कि रोशनी नादर मल्होत्रा क्या है, इंडिया की second richest, sorry second year in a row, in a row. इसका मतलब क्या होता है, लगातार दूसरे साल भारत की ये मतलब रिचेस्ट महिला रही है। इसको इंपॉर्टेंट मार्क करना। एचसीएल टेक्नोलॉजी की चेयरपर्सन है रोशनी नादर मल्होत्रा, और अभी हुरुन इंडिया ने जो अपनी रिपोर्ट जारी की थी उसके अनुसार चौरासी हजार तीन सौ तीस करोड़ रुपए इनकी वेल्थ बताई गई, चौरासी हजार तीन सौ तीस करोड़ रुपए। ये पहले नंबर पर रही थी रोशनी नादर मल्होत्रा। दूसरे नंबर पे एक और नाम याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, फाल्गुनी नायर। ओके, फाल्गुनी नायर, ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है। तो जो रिचेस्ट वीमेन है ये कौन है, रोशनी नादर मल्होत्रा। और जो नायका की फाउंडर है, ओके, नायका, नायका, ठीक है। इसकी जो हेड है मेरे भाई, इनका नाम है फाल्गुनी नायर, दूसरे नंबर पर रही थी। तीसरे नंबर पर रही थी किरण मजूमदार शॉ, ओके, किरण बाइकॉन, बाइकॉन की हेड मेरे दोस्त, बाइकॉन की चेयरपर्सन ये किरण मजूमदार शॉ, ये 29,030 करोड़ रुपए की वेल्थ के साथ तीसरे नंबर पे। फाल्गुनी नायर 57,520 करोड़ रुपए की वेल्थ के साथ दूसरे नंबर पर रही थी। आई होप यार गाइस क्लियर रहेगा। जब नंबर्स की बात हो रही है, एग्रीकल्चर सेंसस की बात हो रही है, तो एक डेटा और याद रखिएगा। अभी एक डेटा आया था जो कि गवर्नमेंट के द्वारा जारी किया गया था, उसमें बताया गया है कि पिछले 3 सालों में, पास्ट 3 इयर्स में, ओके, पोचिंग की वजह से, नेचुरल डिजास्टर्स की वजह से, अदर फैक्टर्स की वजह से, इंपॉर्टेंट मार्क करना, 329 टाइगर, ओके, कितने 329 टाइगर हैं मेरे दोस्त जिनको हमने खोआ है। सिंपल सिंपल बात करते हैं तो इंडिया ने 2019 में, अगर डेटा की एग्जैक्ट बात करता हूं, 96 टाइगर, ओके, 2020 में 106 टाइगर एंड 2021 में कुल मिलाकर 127 टाइगर को लॉस्ट किया था और उसमें सबसे ज्यादा अगर हम लोग बात करें तो ओवरऑल मिलाकर 329 टाइगर रहे हैं, ठीक है। आई होप यार गाइस क्लियर होगा। इंडिया में टोटल टाइगर कितने? 2967, 2967। सबसे ज्यादा टाइगर कहां पर है? मध्य प्रदेश में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि भारत में सबसे ज्यादा टाइगर कितने, मतलब टोटल टाइगर्स कितने हैं, तो आंसर बनता है 2967, ओके, 2967। और जो सबसे ज्यादा है वो कहां पर है? मध्य प्रदेश में है। क्लियर है भाई? ऑल डन, ओके। जैसे भी कोई रिपोर्ट जारी की जा रही है, अभी डिजिटल bank की एक रिपोर्ट जारी की गई, ये किसने जारी करी है, इस तरीके से क्वेश्चन भी आ सकता है, तो उस तरीके से भी याद रखना। डिजिटल bank की रिपोर्ट को नीति आयोग के द्वारा जारी किया गया था। डिजिटल bank की रिपोर्ट को अभी नीति आयोग के द्वारा जारी किया गया था। डन। अब आगे बढ़ते नेक्स्ट देखते हैं। Tadoba Tiger Reserve hosted Global Tiger Day celebration. It is located in which district? Tadoba Tiger Reserve ने वैश्विक बाघ समारोह की मेजबानी की। यह भारत के किस राज्य में स्थित है? ओके, सॉरी, ये भारत के किस, किस जिले में स्थित है? जिले में स्थित है। ओके, जरा इसका आंसर करिएगा। तडोबा टाइगर रिजर्व ने वैश्विक बाघ समारोह की मेजबानी करी, ये भारत के किस जिले में स्थित है? I know मेरे दोस्त, आप लोगों से अगर मैं राज्य पूछता आप तुरंत की तुरंत आंसर कर देते। सर चंदौली, गुगामल, नवेगांव, तडोबा, ये सब के सब महाराष्ट्र में लोकेटेड है। मैंने महाराष्ट्र के डिस्ट्रिक्ट सारे के सारे सेट नहीं किए, वहां कंफ्यूज हो जाते। यहां आंसर बनता है चंद्रपुर। ओके, चंद्रपुर महाराष्ट्र में ये चंदौली, मतलब ये तडोबा टाइगर रिजर्व सिचुएटेड है और इसने ग्लोबल टाइगर जो डे सेलिब्रेशन रहा था उसको होस्ट किया था। ओके, इसके अलावा जरा समझना, रेस्ट ऑप्शन मुंबई, महाराष्ट्र, जितने भी ऑप्शन है इनको देख लेते हैं। सबसे पहले जरा देखना ये वेस्ट बंगाल का न्यू जलपाईगुड़ी, ये मेरे भाई काफी न्यूज में रहा था, उसका रीजन समझने की कोशिश करना।
असल में ये इंडिया है और ये बांग्लादेश है, इनके बीच में मेरे दोस्त ट्रेन चलती है। हाँ जी सर, नई बात क्या है बेटा, तीसरी ट्रेन चलाई गई है, पहली और दूसरी तो चली रही थी, मतलब बंधन एक्सप्रेस तो चली रही थी कोलकाता से ये खुलना के लिए, मैत्री एक्सप्रेस तो चली रही थी ढाका से कोलकाता के लिए, तीसरी Bangladesh India passenger train service को, पैसेंजर ट्रेन सर्विस को चलाया गया। ओके, इंसानों को लेकर, आदमियों को लेकर मेरे भाई, पैसेंजर को लेकर ये यहां पर जाएगी। इसका नाम है मिताली एक्सप्रेस। क्या नाम है इसका? मिताली एक्सप्रेस। ओके, तो ये न्यू जलपाईगुड़ी से ढाका के लिए चलाई गई है। अब ये न्यू जलपाईगुड़ी कहां पर है? वेस्ट बंगाल में है। और ढाका क्या है? बांग्लादेश की कैपिटल है। ये जो ट्रेन है ये चिलहटी हल्दीबारी रेल लिंक का इस्तेमाल करेगी। चिलहटी हल्दीबारी जो रेल लिंक है इसका इस्तेमाल करेगी। ओके, इसके अलावा असम के जोरहाट की बात करें तो देश का पहला प्योर ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट जो है वो यहीं पर कमीशन किया गया है। ऑयल इंडिया लिमिटेड के द्वारा इसे कमीशन किया गया था। इसे इंपॉर्टेंट मार्क करना बेटा, किसने किया था? ऑयल इंडिया लिमिटेड के द्वारा इसको कमीशन किया गया था। क्लियर होना चाहिए सारी चीजें। नेक्स्ट यार, गुजरात के मोरबी में माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भगवान हनुमान जी का 108 फीट का स्टैचू है, कितने फीट का मेरे भाई? 108 फीट का स्टैचू है, इसको अनवील किया था। महाराष्ट्र के मुंबई में जो नेवल डॉकयार्ड है वहां पर 32 साल सर्विसेज देने के बाद आईएनएस निशंक और आईएनएस अक्षय को डिकमीशन कर दिया गया है। ओके, इसके अलावा मुंबई 2021 का ट्री सिटी ऑफ वर्ल्ड घोषित किया गया। जो फर्स्ट कार्बन न्यूट्रल पंचायत है देश का वो पाली विलेज है, जो कि जम्मू कश्मीर के सांबा में है। कहां पर मेरे भाई? जम्मू कश्मीर के सांबा में है। अब कुछ डिस्ट्रिक्ट की बात तो हो गई, कुछ स्टेट की बात भी कर लेते हैं। गुजरात अभी न्यूज में रहा था, रीजन है उसका, उसका कारण है मेरे भाई, पहला स्टेट है ये इंडिया का, फर्स्ट स्टेट जिसने की सेमीकंडक्टर पॉलिसी लॉन्च करी है पांच सालों के लिए। ओके, तो 2022 से लेकर 2027 तक के लिए इसने पांच सालों के लिए सेमीकंडक्टर पॉलिसी लेकर आया। कोई डेडिकेटेड सेमीकंडक्टर पॉलिसी लेकर आने वाला पहला स्टेट गुजरात है। फाइन। दूसरा मेरे दोस्त एक और याद रखिएगा, वीमेन की अवेयरनेस के लिए, ओके, वीमेन के जो राइट्स होते हैं, महिलाओं के जो अधिकार होते हैं, उनके लिए लोगों को अवेयर करने के लिए अभी हाल फिलहाल छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री, ध्यान सुनेगा, इनका नाम इस, इन्होंने अभी हाल फिलहाल एक प्रोग्राम लॉन्च किया, इसका नाम है महतरी न्याय रथ। इसको जरूर याद रखना, M A H T A न्याय रथ। ओके, तो अब ये जगह जगह जाके बेटा अवेयर करेगा, महिलाओं के राइट के बारे में बताएगा कि आपके सारे राइट हैं। ठीक है, तो ये किसने शुरू किया है? महतरी न्याय रथ छत्तीसगढ़ के द्वारा, गुजरात के द्वारा। गुजरात पहला स्टेट हो गया। इसके अलावा जरा सुनिएगा, पंजाब मेरे दोस्त स्पोर्ट्स को बढ़ावा देने के लिए एक नया प्रोग्राम लेकर आ रहा है, इसका नाम है खेद मेला। ओके, खेद मेला, खेल होता है ना बेटा, खेद कर दिया उसको, खेद मेला, फाइन। तो पंजाबी खेद मेला लेकर कौन आ रहा है? पंजाब। इवन केरल बहुत इंपॉर्टेंट काम किया है दोस्त। केरल ने क्या किया, ये ओला हो गया, उबर हो गया, इनका सब्स्टिट्यूट तैयार कर रहा है, इसका नाम है सवारी। ओके, तो एक ऑनलाइन कैब सर्विस है सवारी, इसको किसने शुरू किया? केरल ने। ऑनलाइन कैब सर्विस सवारी को किसने शुरू किया? केरल ने। अभी रुकने का नहीं मेरे भाई, तमिलनाडु की बात करते हैं। सर तमिलनाडु न्यूज में रहा था, उसका कारण है इसने अभी एक chief minister, okay, chief minister breakfast scheme शुरू करी। मतलब स्कूलों में अभी तक दोपहर का खाना तो मिलता था, इनका कहना है कि अब हम सुबह का ब्रेकफास्ट भी देंगे। ओके, इवन दोस्त राजस्थान की बात करते हैं तो राजस्थान तेलंगाना के साथ मिलकर क्या करने जा रहा है sir? First all women run cooperative bank, first all women run cooperative bank. Okay, तो first all women run cooperative bank, जो ये कोऑपरेटिव bank होगा, सहकारी bank होगा, इसमें सब की सब महिलाएँ काम करेंगी और ये कहां पर बनने जा रहा है? राजस्थान में। फाइन। इसके अलावा हरियाणा न्यूज में रहा था, हरियाणा ने अभी सर स्मार्ट ई बीट सिस्टम लेकर आया है, स्मार्ट ई बीट सिस्टम। तो स्मार्ट ई बीट सिस्टम किसके लिए है? हरियाणा ने शुरू किया है। आई होप यार गाइस इतनी सारी चीजें आपके बेहतरीन तरीके से क्लियर होंगी। अभी तो रुकने का नहीं है, जब डिस्ट्रिक्ट की बात हो रही है तो एक डिस्ट्रिक्ट तो रह गया भाई मध्य प्रदेश का। सर मध्य प्रदेश का कौन सा डिस्ट्रिक्ट रह गया? सर वो डिस्ट्रिक्ट रह गया जो कि पहला, पहला हर घर जल सर्टिफाइड डिस्ट्रिक्ट है। ओके, पहला हर घर जल सर्टिफाइड डिस्ट्रिक्ट देश का कौन सा है? सर इसका नाम है बुरहानपुर। ओके, बुरहानपुर, बुरहानपुर, फाइन। तो बुरहानपुर ये मध्य प्रदेश का डिस्ट्रिक्ट है और ये फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट है जिसको कि हर घर जल सर्टिफाइड डिस्ट्रिक्ट किया गया है। गुजरात के गांधीनगर में international financial service centre authority, okay, तो international financial service centre authority के जो हेडक्वार्टर बिल्डिंग है उसका शिलान्यास किया मोदी जी के द्वारा किया गया, इसको तैयार किया जा रहा है कहां पर? गिफ्ट सिटी में। ओके, कहां पर? गुजरात गिफ्ट सिटी में, इसको जरूर याद रखेंगे। क्लियर? नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Third edition of Vietnam India bilateral army exercise has been started in Chandi Mandir, Panchkula, Haryana. What is the name of exercise? इसका नाम बताइए भाई। कंटेंट पसंद आ रहा लाइक करते चलिएगा फटाफट फटाफट। ओके, फटाफट फटाफट लाइक करिएगा। 12 मिनट में हमारा सेशन 2500 पहुंच चुका, लाइक अभी भी चल रहे हैं नौ सौ उनतालीस। हमारे यार क्या करते हो यार, हैं? ये एक नंबर कंटेंट दे रहा हूं फिर भी तुम लोगों को मतलब लाइक नहीं करना, मतलब क्या करूं बताओ, हैं? फेफड़े किडनी निकाल के बाहर रखूं तब जाके मेरी भावनाओं को समझेंगे। अरे एक बार कर दीजिए भाई।
बहुत बढ़िया, अति सुंदर। राइट आंसर बनता है विनबैक्स। ये विनबैक्स जो एक्सरसाइज है ये भारत और वियतनाम के बीच में एक एक्सरसाइज है, इसको याद रखना। ये जो विनबैक्स एक्सरसाइज है ये इंडिया और वियतनाम के बीच में एक एक्सरसाइज है, फाइन। और इसका ये थर्ड एडिशन है और ये कहां पर शुरू हुआ है? हरियाणा के पंचकुला में चंडी मंदिर में। ओके, हरियाणा के पंचकुला में चंडी मंदिर में। अब आगे बढ़ते हैं, लेमित्ते भारत की सेशल्स के साथ है, वरुण भारत की फ्रांस के साथ है, ओके, बोंगो सागर ये बांग्लादेश के साथ है, डस्टलिक ये उज्बेकिस्तान के साथ है। हाल फिलहाल इन एक्सरसाइज को कंडक्ट किया गया है, जरा समझना। इंडियन आर्मी को, इंडियन आर्मी को रिप्रेजेंट कौन कर रहा है? 104 Indian engineer regiment. Okay, exercise Winvex की जो थीम है, थीम है बेटा इतनी लंबी चौड़ी थीम है, इसको रीड कर लेना एक बार। Okay, employment and deployment of engineering company and medical team as a part of United Nation contingent for peacekeeping operation, ये इस विनबैक्स एक्सरसाइज का विषय रहा है। इंडियन आर्मी को 104 इंजीनियर रेजिमेंट के द्वारा दोस्त रिप्रेजेंट किया गया है। रुकने का नहीं, आगे देखो मेरे भाई, कुछ एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि बांग्लादेश की बात करते हैं। भारत की मित्रों बांग्लादेश के साथ एक एक्सरसाइज होती है, इसका नाम है बोंगो सागर। ओके, बोंगो सागर पोर्ट मोंगला में रही थी, पोर्ट मोंगला में। भारत के साथ बांग्लादेश की जो एक्सरसाइज है बोंगो सागर, इसका ये तीसरा संस्करण, थर्ड एडिशन रहा था। नॉर्थ बे ऑफ बंगाल में एक एक्सरसाइज रही थी, इसका नाम है कॉर्पेट। ओके, ये भारत की बांग्लादेश के साथ ही रही थी कॉर्पेट। कॉर्पेट का ये फोर्थ एडिशन रहा था भारत का बांग्लादेश के साथ। इसमें भारत की तरफ से आईएनएस कोरा और आईएनएस सुमेधा ने पार्टिसिपेट किया था। Okay, INS Sumedha and INS Kora ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। गोवा की बात करें तो यहां पर एक मुर्मुगांव हार्बर है, यहां पर इंडियन कोस्ट गार्ड की एक national level pollution response exercise रही थी, इसका नाम है नेट पॉल रेक्स और इसका ये एट्थ एडिशन रहा था, आठवां संस्करण। वेस्ट बंगाल के सिलीगुड़ी की बात करते हैं तो यहां पर एक एक्सरसाइज रही थी कृपन शक्ति। ओके, कृपन शक्ति। तो जो इंडियन आर्मी की त्रिशक्ति कॉप्स है उसने तीस्ता फील्ड फायरिंग रेंज में इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया था। हिमाचल प्रदेश के बकलौ में, कहां पर बेटा? बकलौ में एक खंजर एक्सरसाइज रही थी, भारत की किर्गिस्तान के साथ एक्सरसाइज है और इसका ये नाइन्थ एडिशन, नौवां संस्करण रहा था। ओके, आगे मेरे भाई अरब सागर की बात करें तो भारत और फ्रांस के बीच में एक एक्सरसाइज रही थी, इसका नाम है वरुण। ओके, और वरुण का ये ट्वेंटी एडिशन, बीसवां संस्करण रहा था। I hope मित्रों इतना क्लियर होगा। नेक्स्ट मुंबई की बात करते हैं तो मुंबई की मेरे दोस्त वेस्टर्न जो नेवल कमांड है उसने अभी एक ऑफशोर सिक्योरिटी एक्सरसाइज को कंडक्ट किया था, इसका नाम है प्रस्थान। ओके, प्रस्थान। महाराष्ट्र के पुणे की बात करें तो यहां पर एक जगह लुल्ला नगर। ओके बेटा, क्या नाम है इसका? लुल्ला नगर। ओके, तो इंडियन आर्मी ने यहां पर लुल्ला नगर में एक सुरक्षा कवच एक्सरसाइज आयोजित की थी, उसका ये सेकंड एडिशन रहा था। और मित्रों ये एक्सरसाइज महाराष्ट्र पुलिस के साथ मिलकर ऑर्गेनाइज की गई थी। भारत की सेशल्स के साथ एक एक्सरसाइज होती है, इसका नाम है लेमित्ते। ओके, और लेमित्ते का ये नाइन्थ एडिशन रहा था। उज्बेकिस्तान के यांगरिक में एक एक्सरसाइज रही थी भारत की डस्टलिक। ओके, और डस्टलिक भारत की उज्बेकिस्तान के साथ होती है, इसका ये तीसरा संस्करण रहा था। बांग्लादेश के जैसोर की बात करें तो यहां पर इंडिया बांग्लादेश एक ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज रही थी संप्रति, इसका ये दसवां संस्करण रहा था। ओके, क्लियर है मेरे दोस्त?
डन। और बेटा बायलेटरल एक्सरसाइज और है श्रीलंका के साथ, इसका नाम सिलिनेक्स है, इसका नाइन्थ एडिशन रहा था, इसमें भारत की तरफ से आईएनएस किर्च ने पार्टिसिपेट किया था, ठीक है, आईएनएस किर्च ने पार्टिसिपेट किया। क्लियर है? डन मेरे भाई, मजा आ रहा है? क्लियर है? ऑल डन, आगे बढ़े। अरे सर बढ़िए ना सर, चलिए अगला देखिए मेरे भाई, बहुत जोरदार सवाल है। Fourth edition of India Oman joint military exercise. India और ओमान के बीच में एक ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, उसका चौथा संस्करण फोर्थ एडिशन ये foreign training node of Mahajan field firing range Rajasthan में आयोजित किया जाएगा। अच्छा जी, तो राजस्थान में जो फॉरेन ट्रेनिंग नोड है महाजन फील्ड फायरिंग रेंज का, वहां पर भारत और ओमान के बीच में एक एक्सरसाइज रहेगी। हाँ जी, इसका एडिशन कौन सा है? फोर्थ एडिशन है। हाँ जी, इसका बेटा नाम क्या है जरा फटाफट से बताइए। What is the name of exercise? इसका एक्सरसाइज का नाम क्या है? हम्म, हम्म, हम्म। जल्दी फटाफट फटाफट बताओ। बहुत बढ़िया, अति सुंदर सर। इसका नाम है अल नजा। क्या नाम है बेटा? अल नजा। बेटा तो अल नगा पढ़ते थे हम लोग, लेकिन सारी जगह अल नजा अल नजा लगा हुआ है, ऐसे देख लूंगा अल नजा अल नगा, ठीक है। जाको एक वैसे जैसे ज्ञानपीठ और जानपीठ होता है बेटा, वैसे ही लिख रहा है मेरे को लग रहा है। अल नजा है, अल नगा ही पढ़ लेंगे इसे, ठीक है। ये एक्सरसाइज भारत की ओमान के साथ होती है। अब इसमें कौन कौन सी एक्सरसाइज आती है भारत की ओमान के साथ अल नजा के अलावा मेरे भाई जरा प्लीज कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। मिलेक्स किसके साथ है भारत की? मिलेक्स असल में बिम्स्टेक देशों के बीच में एक्सरसाइज है, Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical economic cooperation, okay, ये जरूर याद रखना। सिन्यू मैत्री, धर्म गार्जियन सहयोग, काइजन, ओके, ये भारत की जापान के साथ एक्सरसाइज है। जितनी भी एक्सरसाइज लिखी ना, ये सिन्यू मैत्री, सहयोग, काइजन, धर्म गार्जियन, ये भारत की जापान के साथ एक्सरसाइज है। जो ओमान के साथ होती है उसमें आ गया अल नागा, okay, eastern bridge, eastern bridge और नसीम अल बहर, ओके, कौन कौन सी है? नसीम अल बहर, ओके, ईस्टर्न ब्रिज और अल नागा, ये भारत की ओमान के साथ एक्सरसाइज है। एक बार जरा गौर फरमाते हैं। बांग्लादेश के साथ भारत की कौन कौन सी एक्सरसाइज है? एक संप्रति और एक मेरे भाई बोंगो सागर है, ओके। मंगोलिया के साथ भारत की एक्सरसाइज का एक्सरसाइज का नाम है नोमेडिक एलिफेंट। रशिया के साथ भारत की दो एक्सरसाइज, एक का नाम है इंदिरा नेवी और दूसरी है एविया इंदिरा, ओके, इंदिरा नेवी और एविया इंदिरा, और तीसरी आ गई इंदिरा। हैंड इन हैंड भारत की चाइना के साथ एक्सरसाइज है, okay, hand in hand <coughs> Bharat की चाइना के साथ हो गई।
अजय वॉरियर, कॉनकन इंद्रधनुष, कॉनकन शक्ति, ये भारत की यूके के साथ एक्सरसाइज है। अजय वॉरियर, कॉनकन इंद्रधनुष, कॉनकन शक्ति, ओके। मालदीव्स के साथ भारत की एक्सरसाइज का नाम है इकोवरिन, ओके, इकोवरिन मालदीव्स के साथ हो गई। इसके अलावा सूर्य किरण ये भारत की नेपाल के साथ है। इंडोनेशिया के साथ दो एक्सरसाइज है, गरुड़ शक्ति और समुद्र शक्ति, ओके। गरुड़ शक्ति और समुद्र शक्ति ये भारत की इंडोनेशिया के साथ एक्सरसाइज है। आई होप यार गाइस क्लियर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, मित्र शक्ति और सिलिनेक्स भारत की श्रीलंका के साथ हो गई। मलेशिया के साथ हरिमऊ शक्ति है। किर्गिस्तान के साथ भारत की खंजर है, अभी बता दिया मैंने। मैत्री थाईलैंड के साथ है। कजाकिस्तान के साथ दो एक्सरसाइज है, एक काजिंदा और एक प्रबल दोस्त्यक है। जो मेरे रेगुलर सेशन में होंगे उनको बिल्कुल ऐसे याद होगा जैसे छोटा बड़ा याद होता है, ओके। छोटा आ, बड़ा आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, अंगा, बेटा सब कुछ याद होगा। एबीसीडी के तरीके से सब कुछ याद होगा जो रेगुलर है। बट आपसे गुजारिश है रेगुलर रहो क्लास में, तब जाके मजा आएगा। समझ रहे हो नहीं समझ रहे मेरे भाई? इम्बेक्स भारत की म्यांमार के साथ है। युद्ध अभ्यास वज्र प्रहार टाइगर ट्रंप कोप इंडिया ये भारत की यूनाइटेड स्टेट के साथ है। शक्ति वरुण गरुड़ डेजर्ट नाइट ये भारत की फ्रांस के साथ है, ओके। फ्रांस के साथ भारत की एक्सरसाइज है। आई होप यार गाइस इतना क्लियर होगा। नेक्स्ट मिलेक्स किसके साथ है? भारत की बिम्स्टेक देशों के साथ है। जापान के साथ हो गई धर्म गार्जियन, सहयोग काइजन, सिन्यू मैत्री और एक और एक्सरसाइज लिख लेना जिमेक्स, ओके, जिमेक्स ये भी किसके साथ है मेरे भाई? भारत की जापान के साथ। क्लियर है? नेक्स्ट आगे देखते हैं, जैर अल बहर ये कतर के साथ है। नसीम अल बहर ये भारत की ओमान के साथ है। लेमिते सेशल्स के साथ है। विनबैक्स वियतनाम, अग्नि वॉरियर, सिम्बेक्स बोल्ड कुरुक्षेत्र ये तीनों भारत की सिंगापुर के साथ है। सिटमैक्स Singapore Thailand India, Al Mohed Al Hindi Saudi Arab, Zayed Talwar UAE, Desert Eagle Gulf Star UAE, okay, Malabar India USA Japan Australia. कोई दिक्कत? ऑल ओके मेरे भाई? सभी क्लियर है? इतना मजा आ रहा है? क्लियर है? देखो दोस्त इतना समझ लो, एक दिन में तो कोई चौधरी बनने से रहा, ओके, तो समय तो लगेगा, कोई दिक्कत नहीं है, समय हम लोग देंगे, बट हिम्मत नहीं हारा। मैंने बोला ना anything is possible, everything is possible, हर कुछ पा सकते हो, बस अपनी हिम्मत मत टूटने देना, अपनी हिम्मत को बनाए रखना। I know ये चीजें पढ़ने में लग रही होंगी, अरे सर इतनी सारी एक्सरसाइज करनी पड़ेगी, ये करना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा। अरे दोस्त ऐसा कुछ नहीं मिलता, ठीक है। ख्वाब को हकीकत बनाना है तो तपना पड़ेगा, समझना। ख्वाब को हकीकत बनाना है तो तपना पड़ेगा। जीवन में अगर कुछ पाना है तो उसके लिए मेरे दोस्त लड़ना पड़ेगा। अगर ये सोच के बैठे हुए कि हर चीज आसानी से मिल जाएगी तो हर चीज आसानी से मिलने वाली नहीं है। अगर जिंदगी में कुछ बड़ा करना, अलग हटके करना है ना, तो जीवन को त्यागना पड़ेगा, अपने जीवन को, अपने कंफर्ट को त्यागना पड़ेगा, समझ रहे हो ना। अगर बात पसंद आई हो, कंटेंट पसंद है, लाइक ठोकते चलना। नेक्स्ट आगे संजय अरोड़ा साहब की बात करते हैं, डायरेक्टर जनरल ऑफ आईटीबीपी। समझिएगा, Sanjay Arora director general of ITBP has been appointed next Delhi police commissioner. अरे वाह भाई वाह, बहुत बढ़िया। इन्होंने किसका स्थान लिया? तो ये तो संजय अरोड़ा साहब है, ठीक है। अब इन्होंने इनकी जगह, मतलब संजय अरोड़ा साहब है, डायरेक्टर जनरल ऑफ आईटीबीपी हैं, इनको दोस्त नेक्स्ट दिल्ली पुलिस कमिश्नर बना दिया गया। बहुत बढ़िया। इनसे पहले कौन थे?
इनसे पहले कौन थे? तो राइट आंसर बनता है इनसे पहले थे राकेश अस्थाना। ये जो है ना, ये ये राकेश अस्थाना है, ठीक है भाई। अब आर हरि कुमार, मनोज पांडे, विवेक राम चौधरी, कुलदीप सिंह क्या, उनसे पहले कुछ और समझ लेते हैं। न्यूज समझ में आ गई। Sanjay Arora next Delhi police commissioner हैं। ये राकेश अस्थाना की जगह पर बने। राकेश अस्थाना का जो कार्यकाल है कल तक था बेटा, वो खत्म हो गया। अब एस एल थाउसन जो कि डायरेक्टर जनरल सशस्त्र सीमा बल के, इनको डीजी बना दिया गया आईटीबीपी का। अच्छा सर, मतलब एसएसबी के हट गए नारे, एसएसबी के तो है रे, बट एडिशनल चार्ज दे दिया गया इनको डीजी ऑफ आईटीबीपी। अच्छा जी, तो एस एल थाउसन जो डायरेक्टर जनरल सशस्त्र सीमा बल के, उनको डायरेक्टर जनरल ऑफ आईटीबीपी और बना दिया गया। हाँ जी, अब समझ में आई तुम्हारे, क्लियर है। इसका एडिशनल चार्ज दिया गया है। इसके अलावा अब जो मैंने ऑप्शन रखे थे उनको समझते हैं। आर हरि कुमार ये अपने नेवी के चीफ हैं, ओके, और नेवी डे 4 दिसंबर को मनाया जाता है। मनोज पांडे जी ये आर्मी चीफ है और ये आर्मी डे 15 जनवरी को मनाते हैं। विवेक राम चौधरी जी ये एयरफोर्स के चीफ हैं, एयरफोर्स डे 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। सीआरपीएफ के डायरेक्टर जनरल का नाम कुलदीप सिंह है और एटी फोर्थ जो रेजिंग डे है आपका ये ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जुलाई को मनाया गया है सीआरपीएफ का। कुछ बच्चे लिख के कह रहे हैं सर एटी थर्ड है, अरे दादा एक बार ऑफिशियल साइट पे जाइए सीआरपीएफ के, वहां पर देखना, वहां आपको एटी फोर्थ ही दिखेगा। समझ में आ रहा है? इसके अलावा एक गाना सुना, ओ कोका कोला तू, सुना ना बेटा, तो वही कोका कोला है। तो कोका कोला ने अभी नीरज चोपड़ा के साथ एक अनुबंध किया है, किस चीज के लिए? जो लिम्का है, लिम्का स्पोर्ट्स प्रमोशन के लिए, ओके, लिम्का स्पोर्ट्स के प्रमोशन के लिए अभी कोका कोला ने, ठीक है बेटा, किसको साइन किया? नीरज चोपड़ा को किया। इसके अलावा एक नाम और याद रखना, प्रणय कुमार वर्मा। प्रणय कुमार वर्मा को भारत का बांग्लादेश में एम्बेसडर बनाया गया, ओके। तो बांग्लादेश में भारत के जो एम्बेसडर बने इनका नाम क्या? प्रणय कुमार वर्मा, ओके। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट है, इंडिया के एक व्यक्ति का नाम है इंदरमित गिल, ओके, इंदरमित, इंदरमित गिल, ये नाम इंपॉर्टेंट है। सर ये क्या बने हैं? सर ये वर्ल्ड bank में भारत के चीफ इकोनॉमिस्ट बनाए गए, इंदरमित गिल, ओके, इंदरमित गिल। एक नाम है बेटा नकुल जैन, ठीक है, इनको क्या बनाया गया? सीईओ ऑफ पेटीएम, फाइन, तो इनको पेटीएम का सीईओ बनाया गया है, क्लियर है। एक नाम और याद रखना मेरे दोस्त, ये इंपॉर्टेंट बनेगा, टीपी। टीपी यानी कि टाटा प्रोजेक्ट। टाटा प्रोजेक्ट ने बतौर मैनेजिंग डायरेक्टर किनको अपॉइंट किया है? विनायक पाई को, ओके, विनायक पाई, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, रिसेंट के अपॉइंटमेंट है, विनायक पाई, विनायक पाई, फाइन, क्लियर है। F I H international hockey federation के जो एक्टिंग प्रेसिडेंट बनाए गए हैं, इनका नाम क्या है सर? से, सैफ, सैफ अहमद, सैफ अहमद, ओके। और ये कहां से? इजिप्ट से हैं। तो इजिप्ट के सैफ अहमद को इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का एक्टिंग प्रेसिडेंट बनाया गया, एक्टिंग प्रेसिडेंट, क्लियर है भाई।
और भी बहुत कुछ है पढ़ने के लिए, जैसे ओ एन जी सी विदेश, इसके अभी हेड बनाए गए, डायरेक्टर, मैनेजिंग डायरेक्टर बनाए गए, इनका नाम है राजश्री गुप्ता। ओके, इसका कंपाइलेशन दे दूंगा एक पूरा कंप्लीट, एक पूरा कंप्लीट कंपाइलेशन दे दूंगा मेरे भाई, ठीक है। इनका नाम है Rajshree Gupta, Rajshree Gupta. Okay, insolvency bankruptcy board of India में कल ही बेटा इसका मैं पूरा, कल मैं बोर्ड से क्लास लूंगा तो कल तुम लोगों को पूरा कंपाइलेशन दिखा दूंगा इसका। होल टाइम मेंबर कौन, जो insolvency bankruptcy board of India के होल टाइम मेंबर बने, इनका नाम है जयंती प्रसाद। ओके, जयंती प्रसाद, ये नाम भी याद रखिएगा, जयंती प्रसाद। क्लियर है भाई? इतने एमसीक्यू क्लियर हो गए, पांच एमसीक्यू कर लिए। अब आगे बढ़ते नेक्स्ट देखते हैं। Fidel Valdez Ramos, okay, Fidel Valdez Ramos has passed away. He was the former president of which country? ये किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे, चले गए। अब बताइए जरा, अभी काफी लोगों का निधन हो गया है, ठीक है। भाई का भौकाल देख रहे हो, एकदम अलग ही लग रहे हैं। तो ये तो फिलीपींस के राष्ट्रपति थे, ओके, फिलीपींस के पूर्व राष्ट्रपति, इनका निधन हो गया है। Done, clear sir? Peace keeping operation, employment, employment deployment, engineer, क्या पीछे ये कौन सा थीम ऐसा लग रहा है, पोएम लिखा है, अच्छा ठीक है, डन। आगे बढ़े मेरे दोस्त, चलो आगे बढ़ते हैं जरा। कुछ मैंने इसमें एडिशन किया है, क्या चीजों को एड ऑन किया वो देखते हैं। फिलीपींस के जो वर्तमान में राष्ट्रपति, इनका नाम है फर्दिनांद मार्कोस जूनियर। सोमालिया के जो प्राइम मिनिस्टर, इनका नाम है हमजा अब्दी बारे। कोलंबिया के जो प्रेसिडेंट, इनका नाम है गुस्तावो पेट्रो। अल्बेनिया के जो राष्ट्रपति, इनका नाम है बजराम बैगज। सोमालिया के राष्ट्रपति का नाम है शेख मोहम्मद, शेख हसन शेख मोहम्मद। ईस्ट तिमोर के प्रेसिडेंट का नाम है जॉस रेमोस होर्ता। ऑस्ट्रेलिया के इकतीसवें प्रधानमंत्री एंथनी एल्बनीज। फ्रांस की सेकंड वीमेन प्राइम मिनिस्टर है एल, एलिजाबेथ बॉर्न। पहली जो थी उनका नाम है Edith Cresson. First female president of Hungary Katalin Novak, okay, Katalin Novak. और दोस्त इजराइल की बात करें, इसके प्राइम मिनिस्टर का नाम है यायर लैपिड, ओके, यायर लैपिड। अब जरा कुछ चीजों को और समझना, ये तो सबको पता चल चुका है। अभी हाल फिलहाल अभी एक व्यक्ति का निधन हो गया, इनका नाम है सुसोवन वन बनर्जी, ओके। सुशोभन बनर्जी को पद्मश्री अवार्ड से नवाजा गया था, जो देश का फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है पद्मश्री अवार्ड, ओके, इनसे सम्मानित किया गया था। इनको वन रुपी डॉक्टर के नाम से जानते थे, ओके। तो पद्मश्री अवार्डी सुशोभन बनर्जी का भी निधन हो गया। ये बंगाल से थे, बंगाल के वन रुपी डॉक्टर के नाम से इनको जाना जाता था, ओके। ये जरूर याद रख लेना। बिर-, बीरभूम डिस्ट्रिक्ट में ये रहते थे, बिल्कुल ट्रेंड में थे ये, एक रुपए पर विजिट चलती थी, एक रुपया लेकर जाइए मेरे दोस्त, ये आपका इलाज करेंगे। सिंपल शब्दों में वन रुपी डॉक्टर के नाम से इनको जानते थे। अभी हाल सुशोभन बनर्जी, ये एग्जाम में क्वेश्चन आना चाहिए ये वाला, मैं एक ऑबिचुरी की भी लिस्ट तुम लोगों को दूंगा। एक और इंपॉर्टेंट नाम बनता है, एक पंजाबी सिंगर है, इनका निधन हो गया, बलविंदर सफारी, ओके, बलविंदर, बलविंदर सैफरी, ओके, बलविंदर सैफरी। तो यूके बेस्ड ये पंजाबी सिंगर थे, यूके बेस्ड पंजाबी सिंगर बलविंदर सैफरी, इनका निधन हो गया। ओके, एक और नाम याद रखिएगा, डेविड ट्रिम्बल, डेविड ट्रिम्बल सर, इनको दोस्त नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित किया गया था, ठीक है, किस मतलब नोबेल, नोबेल पीस प्राइज, ठीक है, तो नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित ब्रिटिश लीडर, इनका निधन हो गया। सिंपल सिंपल याद रखें तो एक ब्रिटिश लीडर का निधन हो गया है, ओके, और इनका नाम क्या है? इनका नाम है डेविड, डेविड ट्रिम्बल है, और इनको नॉर्दर्न नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित किया गया था। क्लियर है दोस्त? डन, क्लियर, ओके। और भी बहुत सारी ऑबिचुरीज है। अभी हाल फिलहाल एक राइटर का निधन हो गया था, असमी राइटर का, असमी राइटर, इनका नाम क्या है? तो अतुल नंदा, ओके, अतुल नंदा गोस्वामी, अतुल नंदा गोस्वामी, ओके, गोस्वामी, ठीक है, तो ये नाम भी याद रखना, अतुल नंदा गोस्वामी, इनका निधन हो गया। ये एक असमी राइटर थे, असमी राइटर थे। एक मराठी राइटर का निधन हो गया, मराठी राइटर, इनका नाम था अनंत यशवंत खरे, ओके, अनंत यशवंत खरे, ये मराठी राइटर थे, अनंत यशवंत खरे, ओके। एक दोस्त साइंटिस्ट, ये यू कहे डायरेक्टर ऑफ आईएलएस, साइंटिस्ट का नाम याद रखिए ऐसे, एक साइंटिस्ट का निधन हो गया, इनका नाम है अजय परिडा, ओके, अजय परिडा, अजय परिडा, ये साइंटिस्ट है, इनका निधन हो गया। इसके अलावा मेरे दोस्त एक आर्टिस्ट का निधन हो गया, एक आर्टिस्ट, ये सब ऑप्शन में मिलेंगे, पूछेगा किस फील्ड से संबंधित है, ठीक है, तो इनका नाम था बेटा कुदालपुर, ओके, कुदालपुर, कुदालपुर, वैसे पूरा नाम था अच्युथन, अच्युथन कुदालपुर, अच्युथन कुदालपुर, इनका निधन हो गया। ये एक आर्टिस्ट थे, आर्टिस्ट, ये जरूर याद रख लेना, ठीक है। फॉर्मर, फॉर्मर पंजाब स्पीकर निर्मल सिंह का निधन हो गया, Nirmal Singh, Nirmal Singh, former Punjab, former Punjab speaker, okay, former Punjab speaker. एक सोशल वर्कर इनका निधन हो गया, इनका नाम था अवधेश कौशल, ओके, अवधेश कौशल, अवधेश कौशल, ये नाम जरूर याद रखना, ठीक है, अवधेश कौशल, ये पद्मश्री अवार्ड से इनको नवाजा गया था, फाइन। और ये एक सोशल वर्कर थे, सोशल वर्कर थे। Former president of Mexico, Mexico के फॉर्मर प्रेसिडेंट का निधन हो गया है, फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ मैक्सिको, इनका नाम क्या था? लुइस, ओके, लुइस, ये नाम इतना भी याद रख लोगे तो ऑप्शन में तो मिल जाएगा, ठीक है, एचेवेरिया, लुइस एचेवेरिया। ये आई नो तुम लोगों को टफ लग रहा होगा, अरे सर इतना सारा चीजें कैसे करेंगे, बट दोस्त इसकी मैं लिस्ट दे दूंगा, एक ऑबिचुरी की भी लिस्ट दे दूंगा, कौन किस फील्ड से संबंधित है, कौन किस देश से। तो मैक्सिको के फॉर्मर प्रेसिडेंट का निधन हो गया, इनका नाम था Luis Echeverria, okay done. Former New Zealand cricketer, एक न्यूजीलैंड के क्रिकेटर, इनका भी निधन हो गया, इनका नाम क्या था? Cricket captain Barry, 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 Barry Sinclair, okay, Barry Sinclair का निधन हो गया, ये फॉर्मर न्यूजीलैंड क्रिकेट कैप्टन थे। डन मेरे भाई। अब बढ़ते हैं आज की इंपॉर्टेंट न्यूज की तरफ, आज की इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं।
<clears throat> बाकी इतना याद रखना, आज भी आप लोगों के लिए डबल वैलिडिटी वॉरियर बैच पे मेरे दोस्त, ठीक है, आज लास्ट डे है डबल वैलिडिटी का लाइव क्लासेस पे bank महापैक पे जाके एनरोल करा लीजिएगा। सिक्स प्लस सिक्स मंथ वाला bank महापैक आपको थ्री फोर वन जीरो का पड़ेगा, ओके। एंड दोस्त सिक्स प्लस सिक्स मंथ वाला bank महापैक प्लस आपको फाइव टू फाइव एट का, ओके। तो वाई वन सिक्स एट कोड लगाकर आप इसमें एनरोल कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं यहाँ पर जरा ध्यान से आज की इंपॉर्टेंट न्यूज की तरफ, इसके बारे में एंड में देख लेंगे। रेड बुल के मैक्स वर्स्टापेन भाई ने बैक टू बैक एक और इवेंट जीत लिया। इन्होंने हंगरियन जो ग्रैंड प्री है वो अपने नाम के, ध्यान से सुनना मेरे दोस्त, हंगरियन ग्रैंड प्री, ठीक है। तो ध्यान से सुनिए, जो हंगरियन ग्रैंड प्री है वो किसने जीता? मैक्स वर्स्टापेन ने जीता है। मैक्स वर्स्टापेन किस टीम से? रेड बुल टीम से है। अब समझ में आने की चीज है कि ये जो मैक्स वर्स्टापेन है इसने टोटल कितनी एफ वन रेस इस साल जीत ली है, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी लिस्ट में दिखा रहा हूं, जरा इसको समझना। इन्होंने दोस्त अभी रिसेंट में हंगरियन ग्रैंड प्री जीता, इससे पहले फ्रेंच ग्रैंड प्री अभी जीता था। तो कुल मिलाकर एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, इनकी दोस्त टोटल भी आठवीं जीत हो गई, ठीक है। Canadian Grand Prix, Azerbaijan Grand Prix, Saudi Arab, Emilia Romagna, Miami, Spanish, इन सभी को देख सकते हैं आप लोग। इसके अलावा दोस्त बाकी के जरा जितने भी ऑप्शन है उसमें जरा ये देखो, ये जो चार्ल्स लेक्लेर्क है, ओके, चार्ल्स लेक्लेर्क, इसने भाई ने तीन जीता है, ऑस्ट्रेलियन, ऑस्ट्रियन और बहरीन, ओके, ऑस्ट्रेलियन, ऑस्ट्रियन और बहरीन, ये किसने जीता? चार्ल्स लेक्लेर्क ने। अब आप समझो, आप यार एक बात बताओ, मैक्स वर्स्टापेन है, इसने टोटल मिलाकर एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ इवेंट जीते हैं, ओके। चार्ल्स लेक्लेर्क ने मेरे दोस्त ये जुगाड़ बता रहा हूं, इसको समझना, तीन जीते हैं, ओके। और ये जो सर्जियो पेरेस भाई है इसने एक जीता है, और कार्लोस सेंज है इसने एक जीता है। हमारे लिए क्या याद करना आसान है? हमारे लिए सर याद करना ये आसान है कि हम लोग इनको याद करेंगे, हमें तीन नेम याद करने हैं और इसके अलावा जितने भी आठ इवेंट आएंगे उसमें टिक लगा के आएंगे मैक्स वर्स्टापेन। एग्जाम्पल के तौर पर चार्ल्स लेक्लेर्क के तीन याद रखो, ऑस्ट्रेलियन, ऑस्ट्रियन और बहरीन, ओके, ऑस्ट्रेलियन, ऑस्ट्रियन और बहरीन। और सर्जियो पेरेस का याद रखो Monaco Grand Prix, Charles Leclerc का याद रखो ब्रिटिश ग्रैंड प्री, ओके। अब इसके अलावा जो भी इवेंट आएगा उसमें सब में टिक कर देना मैक्स वर्स्टापेन, इसके अलावा जो भी आएगा सब में टिक कर देंगे मैक्स वर्स्टापेन, बस बात खत्म। समझ में आ गया? Max Verstappen Red Bull team से country Netherland, Sergio Perez Red Bull team से country Mexico, Charles Leclerc Ferrari team से कंट्री मोनाको, एंड जो कार्लोस सेंज है ये फरारी टीम से कंट्री स्पेन। क्लियर है भाई? जुगाड़ समझ में आई, मजा आ गया। अगला news, first major women soccer title जीता है इंग्लैंड ने, ओके। इंग्लैंड ने क्या किया है? यूईएफए यूरोपियन चैंपियनशिप अपने नाम करिए, ध्यान सुनिएगा, यूईएफए वीमेन यूरो 2022, UEFA वीमेन यूरो 2022 ये इंग्लैंड ने चैंपियनशिप जीती है और इसने जर्मनी को हराया था और इसके साथ ही इसका first major women soccer title रहा है। इंग्लैंड का ये फर्स्ट मेजर जो वीमेन फुटबॉल टाइटल रहा है यूरोपियन चैंपियनशिप फाइनल में, ये रहा था वेम्बले स्टेडियम में। अब वेम्बले स्टेडियम कहां पर है? लंदन में। तो इंग्लैंड ने ही, इंग्लैंड ने इसको होस्ट किया, लंदन में रहा इंग्लैंड के वेम्बले स्टेडियम में रहा था। और इंग्लैंड ने किसको हराकर ये टाइटल अपने नाम किया था? 2-1 से, तो it is Germany. Okay, Germany को हराकर ये टाइटल इन्होंने अपने नाम किया। इसके अलावा जरा समझना, इंग्लैंड के कोच का नाम है Sarina, okay, Sarina Wiegman, okay. ये पहली मैनेजर बन गई हैं जिन्होंने कि जो यूरो कप है तो डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज को एज अ मैनेजर रिप्रेजेंट करके जीता। इससे पहले इनकी जो नीदरलैंड है, ओके, नीदरलैंड ने ये टाइटल 2017 में जीता, तब ये उसकी मैनेजर थी। अब ये इंग्लैंड की, इंग्लैंड की कोच है, ओके। तो इंग्लैंड की coach Sarina William Wiegman become first manager to win Euro with two different nation having led her native Netherland to the title in 2017। समझ में आया मेरे भाई? क्लियर हुआ है कि नहीं? मस्त न्यूज दोस्त, क्लियर हो गया? बहुत बढ़िया, अति सुंदर। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। अब ध्यान से सुनिएगा, कम से कम 5 से 7 मिनट इस न्यूज पे जाने वाले हैं, क्योंकि 6 लोगों ने भारत के लिए अब तक कॉमनवेल्थ गेम्स में मेडल जीत लिया है। वेट लिफ्टर मीराबाई चानू की बात करते हैं, जो कि भारोत्तोलक हैं। इन्होंने देश का पहला गोल्ड मेडल जीता है, किसमें? कॉमनवेल्थ गेम्स में। मैं पहले मेडल की बात नहीं कर रहा, कॉमनवेल्थ गेम्स की बात करें तो उसमें पहला मेडल इन्होंने नहीं जीता, इन्होंने पहला गोल्ड मेडल जीता है। ओके, इनका नाम है मीराबाई चानू। मीराबाई चानू किस खेल से संबंधित है? तो भारोत्तोलन से संबंधित है, या यूं कहें वेट लिफ्टिंग से ये संबंधित है। मीराबाई चानू ने कितने केजी कैटेगरी में ये टाइटल अपने नाम किया था? 49 केजी कैटेगरी में ये टाइटल अपने नाम किया। इन्होंने कुल मिलाकर 201 केजी जो वेट है वो पुल किया था। टोटल मिलाकर कितना वेट पुल किया इन्होंने, उठाया था? तो it was 2101 KG, okay, 201 KG. इन्होंने 29 केजी ज्यादा उठाया था मेरे दोस्त सिल्वर मेडल विनर मैरी, इनका नाम जरूर याद रख लेना, मैरी रानी वोसोआ, मैरी रानी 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 वोसोआ, ओके। तो मैरी रानी वोसोआ, इन्होंने सिल्वर मेडल जीता। और जो मीराबाई चानू है इनसे ज्यादा इन्होंने 21 केजी जो है वो पुल किया था। जो ये मैरी है ये मॉरिशस से हैं, इनके नाम सिल्वर मेडल रहा। और ब्रॉन्ज मेडल गया था कनाडा की हना के नाम, कनाडा की हना के नाम, हना कैमिंस्की के नाम। फाइन। मीराबाई चानू ने इससे पहले 2018 का जो कॉमनवेल्थ गेम्स रहा था उसमें गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया के वहां पर भी गोल्ड मेडल जीता। मतलब इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट में जो 2018 का कॉमनवेल्थ गेम्स रहा था उसमें भी गोल्ड मेडल जीता था। अब ये 2022 का जो कॉमनवेल्थ गेम्स है, ओके, ये यूके के बर्मिंघम में है, यहां पर भी भारत के लिए गोल्ड मेडल ही जीता है। आई होप यार गाइस क्लियर होगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
लास्ट ईयर बात करें पिछले साल अभी ओलंपिक रहा था, टोक्यो ओलंपिक रहा था, वहां पर इन्होंने 49 केजी कैटेगरी में भारत के लिए वेट लिफ्टिंग में सिल्वर मेडल जीता था। मतलब अभी ओलंपिक जो गया उसमें, और उसके साथ वो पहली इंडियन वेट लिफ्टर बनी थी जिन्होंने ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीता था। समझ रहे हो, मतलब इसके साथ वो पहली इंडियन वेट लिफ्टर थी जिन्होंने सिल्वर मेडल। एग्जामिनर बहुत स्मार्ट है भाई, वो उठाकर कॉमनवेल्थ गेम्स की बजाय वो टोक्यो ओलंपिक से क्वेश्चन पूछ लेगा। मैं इतनी गारंटी दे रहा हूं आपको। हमारे लिए मीराबाई चानू इंपॉर्टेंट हो गई। अब मीराबाई चानू की पूरी पीएचडी करनी है, पूरा पोस्टमार्टम करना है मेरे दोस्त, उनसे रिलेटेड जितनी भी न्यूज है उनका, तो समझने की कोशिश करो। ये पहली इंडियन वेट लिफ्टर थी जिन्होंने सिल्वर मेडल जीता था ओलंपिक में। Chanu also become second Indian weight lifter, ये दूसरी नंबर की वेट लिफ्टर थी जिन्होंने ओलंपिक में मेडल जीता। अच्छा, अंतर क्या है इसमें, मतलब सिल्वर मेडल जीतने वाली पहली वेट लिफ्टर थी, ओवरऑल मेडल जीतने वाली दूसरी वेट लिफ्टर थी। कर्णम मलेश्वरी ने इससे पहले उनसठ केजी उनहत्तर केजी कैटेगरी में सिडनी गेम्स में 2000 में जो रहे थे उसमें ब्रॉन्ज मेडल जीता था। ओके, तो इस तरीके से ये दूसरी हो गई जिन्होंने मेडल जीता, लेकिन इनसे ऊपर मेडल हो गया, सिल्वर मेडल जीतने वाली पहली वेट लिफ्टर रही थी। इस बात को याद रखेंगे। साइकोम मीराबाई चानू ये कहां से है सर? ये मणिपुर स्टेट से है। ओके, शहर भी याद रख सकते हो, फाइन। इसके अलावा इनको पद्मश्री अवार्ड से सरकार के द्वारा नवाजा गया था 2018 में, और मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से, इसका नाम अब तो बदल चुका है मेरे भाई, ठीक है, मतलब पहले कुछ नाम अलग होता था, ठीक है, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, अब मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड याद रखना, 2018 से इनको सम्मानित किया गया था। डन मेरे दोस्त, क्लियर है? अब आगे बढ़ते हैं। इंडिया का पहला मेडल जो जीता था इन्होंने जीता है, पहला गोल्ड मेडल मीराबाई चानू ने, और पहला मेडल जो जीता वो संकेत सागर ने। संकेत सागर ने इतिहास रच दिया क्योंकि कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में इन्होंने भारत के लिए पहला मेडल जीता था। ये फर्स्ट एथलीट थे इंडिया से जिन्होंने कि भारत के लिए मेडल जीता। ओके, अब आगे समझो, ये भाई कहां से? महाराष्ट्र से, महाराष्ट्र के सांगली से है, और इन्होंने ये सिल्वर मेडल जो जीता था ये 55 केजी कैटेगरी में जीता। कुल मिलाकर इन्होंने 248 केजी जो है वेट पुल किया था, बट 55 केजी कैटेगरी में इन्होंने भारत के लिए सिल्वर मेडल जीता था। मलेशिया के जो अनिक मोहम्मद है इनके नाम गोल्ड मेडल रहा था। फाइन, आगे इंडिया के एक और वेट लिफ्टर, इनका नाम है गुरु राजा पुजारी। ओके, गुरु राजा पुजारी, गुरु राजा पुजारी के नाम भारत के लिए इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता, और ये ब्रॉन्ज मेडल 61 केजी कैटेगरी में रहा। भाई साहब तीसरा मेडल हो चुका है, एक गोल्ड हो चुका है, एक सिल्वर मेडल हो चुका है, और एक यहां पर हमारे लिए ब्रॉन्ज मेडल हो चुका। तीनों के तीनों वेट लिफ्टिंग में चल रहे हैं, तीनों के तीनों ये भारोत्तोलक भारोत्तोलन में चल रहे हैं। तो भारत के गुरु राजा पुजारी ने ओके 61 केजी कैटेगरी में भारत के लिए क्या जीता था? ब्रॉन्ज मेडल जीता है। इसके अलावा ये भाई साहब कर्नाटक से, गुरु राजा पुजारी कहां से? कर्नाटक से हैं। मलेशिया के थे, ये गोल्ड मेडल जीते थे, पपुआ न्यू गिनी के सिल्वर मेडल जीते थे। भाई ये सब एडिशनल दे दे रहा हूं, इनको पढ़ लेना, दिमाग ज्यादा मत लगाना इसमें, ठीक है।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। चौथा मेडल, चौथा मेडल रहा था विद्या रानी देवी के नाम। विद्या रानी देवी ने 55 केजी कैटेगरी में महिलाओं के भारत के लिए सिल्वर मेडल जीता। इसका मतलब भारत को अब कुल मिलाकर कितने सिल्वर मेडल हो गए भारत के? सिल्वर मेडल एक और आ गया बेटा, ठीक है, एक और सिल्वर मेडल आ गया। तो भारतोलन में बात करें तो भारत के नाम अब कुल मिलाकर चार मेडल हो चुके हैं। चार मेडल की बात कर लेते तो चौथा मेडल किसके नाम रहा था यहाँ पर? अनदर जो वेट लिफ्टर है, चारों के चारों भारोत्तोलन में विद्या रानी देवी के नाम रहा। अब विद्या रानी देवी कहां से सर? ये भी मणिपुर से। ओके, विद्या रानी देवी भी मणिपुर से हैं। इन्होंने कुल मिलाकर 202 केजी वेट उठाया था। नाइजीरिया के अधिजात ने यहां पर गोल्ड मेडल जीता था। इसके अलावा वेट लिफ्टर जेरेमी लाल रिनगुआ, ये नाम जरूर याद रखना, इन्होंने भारत के लिए एक और गोल्ड मेडल जीता। अच्छा, भारत का दूसरा गोल्ड मेडल इन्होंने जीता है, इनका नाम है जेरेमी। ओके, और ये भी वेट लिफ्टर है भाई साहब, मिजोरम से हैं। जेरेमी कहां से? ये मिजोरम से हैं। तो अभी तक अगर हम लोग देखें तो भारत को टोटल पांच मेडल मिल चुके हैं। Mirabai Chanu gold medal, Sanket Sargar silver medal, Vidya Devi Rani silver medal, Guru Raja Pujari ये ब्रॉन्ज मेडल इनको मिला है। तो दो सिल्वर, दो गोल्ड, एक ब्रॉन्ज, दो सिल्वर, दो गोल्ड, एक ब्रॉन्ज, फाइन। और ये जो लाल रिम, ये जो भाई है अपना जेरेमी, इसने कितनी केजी कैटेगरी में उठाया? 67 केजी कैटेगरी में, 67 केजी कैटेगरी में। अभी रुकने का नहीं मेरे दोस्त, आगे देखो, छठा मेडल भारत को आ चुका है और it is also gold medal. तो इसका मतलब भारत के नाम तीन गोल्ड मेडल हो चुके हैं, ओके, दो सिल्वर मेडल हो चुके हैं, एक ब्रॉन्ज मेडल, और सब के सब वेट लिफ्टिंग में है, सब के सब वेट लिफ्टिंग में। अचिंता सुएली से 73 केजी कैटेगरी में भारत के लिए थर्ड गोल्ड मेडल लेकर आए हैं और ये भारत का सिक्स्थ मेडल रहा है। बड़े सिंप्लीफाई वे में पढ़ा रहा हूं दोस्त, ठीक है। वेस्ट बंगाल के अचिंता सुएली, इन्होंने 313 केजी टोटल वेट उठाया और कैटेगरी जरूर याद रखना 73 केजी कैटेगरी, ठीक है। समझ में आया, बात क्लियर हुई? <clears throat> टोटल मिलाकर भारत को कितने मेडल मिल चुके भाई? छह मेडल मिल चुके हैं। क्लियर है? बहुत बढ़िया, क्या बात है। आगे बढ़े, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं। <clears throat> इंडस इंटरनेशनल स्कूल, आज आपको एक इंसान पढ़ा रहा है, कल को बेटा एक रोबोट भी पढ़ाएगा। इसको लेकर दोस्तों देखिए क्या मतलब हैदराबाद में हो भी चुका है। हैदराबाद का एक इंडस इंटरनेशनल स्कूल है और इसने पहला टीचिंग रोबोट है देश में, इसको इंट्रोड्यूस कर दिया। इसका नाम है ईगल रोबोट। ओके, ये आपको दिख रहा है ना, इनका नाम क्या है? ईगल रोबोट है। स्कूल के द्वारा इसे तैयार किया गया है ईगल रोबोट। ये इंटरनेशनल जो इंडस इंटरनेशनल स्कूल है हैदराबाद स्थित, इसके द्वारा फर्स्ट टीचिंग रोबोट है, इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। Eagle robot is capable of teaching student of grade fifth to eleven. तो पांचवी से लेकर ग्यारहवीं कक्षा तक के जो विद्यार्थी हैं उनको पढ़ाने में ये सक्षम रहेगा। इवन ह्यूमन टीचर होंगे उनके साथ भी, ठीक है, अकेले भी पढ़ा सकता है ये। ये तीस डिफरेंट लैंग्वेजेस में क्लास देगा, तीस डिफरेंट लैंग्वेजेस में, बाप रे बाप। ओके, तो इसका नाम क्या ईगल रोबोट है, इंडस इंटरनेशनल स्कूल है हैदराबाद में, उसके द्वारा इसको इंट्रोड्यूस किया गया है। ठीक है भाई, डन। अगला देखना।
Indian Institute of Science IISc, इसका इंडियन नेवी के साथ एक समझौता रहा है। क्या समझौता रहा है वो समझते हैं। एविएशन रिसर्च और डेवलपमेंट के लिए बस ये कीवर्ड है याद रखना कि विमानन अनुसंधान और विकास पर सहयोग करने के लिए भारतीय नौसेना और भारतीय विज्ञान संस्थान आईआईएससी इन दोनों के बीच में समझौता रहा था। डन है मेरे दोस्त, क्लियर है? डन दोस्त, क्लियर, ऑल डन। चलो आगे बढ़ते next. Chief minister of Orissa Naveen Patnaik ने एक किताब रिलीज करी, इसका नाम है lockdown lyrics. Okay, a collection of poem written on experience and expressions during the pandemic. असल में उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने लॉकडाउन लिरिक्स नामक एक पुस्तक का विमोचन किया जो महामारी के दौरान अनुभवों और उत्तेजनाओं पर लिखी गई कविताओं का संग्रह है। और इसमें पोएट का नाम क्या है? संजुक्ता दास। ओके, कवि कौन है इन पोएम्स के? संजुक्ता दास। ओके, संजुक्ता दास, जरा समझने की कोशिश करिएगा, अब और भी बहुत कुछ है। उड़ीसा से रिलेटेड एक शीतल षष्ठी फेस्टिवल रहा। पहला Olympic value education programme International Olympic Committee का उड़ीसा में शुरू हुआ है। देश की पहली ट्राइबल हेल्थ ऑब्जर्वेटरी देश की उड़ीसा में ओपन हुई है। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 के अनुसार उड़ीसा टॉप स्टेट है फुल इम्यूनाइजेशन के मामले में देश में 90.5% कवरेज रही है अंडर मिशन इंद्रधनुष। मोबस सर्विस की बात करें तो ये यूनाइटेड नेशन जो पब्लिक सर्विस अवार्ड है इससे इसको सम्मानित किया गया, उड़ीसा की सर्विस है। नेशनल एमएसएमई अवार्ड 2022 में फर्स्ट प्राइज उड़ीसा को दिया गया, फिर बिहार को और फिर हरियाणा को। ये टॉप 3 अवार्डी स्टेट रहे थे। ओके, पहला, दूसरा, तीसरा, ये याद रखना है। नेक्स्ट, असम गवर्नमेंट रिलेटेड आज एक न्यूज रही थी, न्यूज़पेपर था द हिंदू। ओके, उसमें इन्होंने कहा कि हमारी एक योजना जिसका नाम है बोंगो, नहीं नहीं, ओरंदई योजना, ये नाम लिखा ना, ओरंदई योजना, ओरंदई योजना। तो ये ओरंदई स्कीम किसकी? असम की है। और ये स्कीम है क्या सर? एक फाइनेंशियल असिस्टेंस स्कीम है जो भी इकोनॉमिकली वीकर फैमिली होती है, समझिएगा, जो भी इकोनॉमिकली वीकर फैमिली होती है उनकी एक, उनके लिए फाइनेंशियल असिस्टेंस स्कीम है जो कि असम गवर्नमेंट के द्वारा शुरू की गई, इसका नाम है ओरंदई स्कीम। अब असम सरकार का कहना है कि हम लोग 1000 रुपए यहां पर मॉनेटरी बेनिफिट के रूप में इकोनॉमिकली जो वीक वीमेन है उनके अकाउंट में डालेंगे हर महीने की 10 तारीख को। सिंपल है, ये वाला बात है। बट मेरे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि ओरंदई स्कीम किस स्टेट की? असम की, और एक फाइनेंशियल असिस्टेंस स्कीम है। असम की बात करें तो ये 36 स्टेट ऑब्लिक यूनियन टेरिटरी है जिसने one nation one ration card programme को इंप्लीमेंट किया। रंगोली बोहांग बिहू फेस्टिवल असम का है, बैको फेस्टिवल असम का रहा था। देश का पहला night navigation mobile application Assam में शुरू किया गया। देश का पहला commercial grade green hydrogen production plant ये असम में लगाया जा रहा है। अंबुची मेला ये कामाख्या टेम्पल में गुवाहाटी में रहा था, असम में रहा था। डन, नेक्स्ट देखिएगा, लगातार 10वें साल की बात करते हैं, for a recorded 10 year in a row कंतार इंडिया की एक रिपोर्ट के अनुसार पार्ले प्रोडक्ट ने सबसे अधिक चुने गए हुए एफएमसीजी ब्रांड की रैंकिंग में शीर्ष स्थान हासिल किया है। जरा समझने की कोशिश करिएगा। इस रिपोर्ट का नाम है कैंतार इंडिया। इस रिपोर्ट को किसने दिया? कैंतार इंडिया ने। और इस रिपोर्ट में क्या कहना है कि जो पार्ले प्रोडक्ट है वो एफएमसीजी, एफएमजीजी ब्रांड में, एफएमजीजी ब्रांड में मोस्ट चूजन एफएमजीजी ब्रांड रहे हैं। जरा समझना। इसके बाद अमूल, फिर ब्रिटानिया, फिर Clinic Plus, Tata consumer product, ये लेटेस्ट इस 2021 रिपोर्ट में रहे थे, ओके, जो कि most chosen FMCG, not FMGG, it is FMCG brand रहे थे। तो जो सीआरपी होता है, कंज्यूमर रीच पॉइंट होता है, उसके हिसाब से जरा इस पूरी लिस्ट को देखना। पहले नंबर पे पार्ले प्रोडक्ट हो गया, दूसरे नंबर पे अमूल हो गया, तीसरे नंबर पे ब्रिटानिया, चौथे नंबर पे क्लिनिक प्लस है, फिर पांचवे पे टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट हो गए, फिर घड़ी, नंदिनी, ठीक है, Colgate, Avon, Lifebuoy, Lifebuoy है जहां तंदुरुस्ती है वहां, लाइफ बॉय, समझ रहे मेरे भाई, ये भी हो गया। समझ नहीं समझ रहे, जो सारे के सारे आप लोग याद रख लेना, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट बनेंगे। सबसे ज्यादा कंज्यूमर रीच पॉइंट किसका है? वो पार्ले प्रोडक्ट का है, 6531। ओके, क्लिनिक, समझ में आ रहा है? इसमें वो नहीं दिखना मेरे भाई, पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें, जया, सुषमा और निरमा सबकी पसंद निरमा, समथिंग लाइक है ना बेटा, <laughs> वो नहीं दिख रहा यहाँ पर, ठीक है, वो प्रोडक्ट तो दिख जाता, बट कोई दिक्कत नहीं, पार्ले प्रोडक्ट याद रखना। डन, क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। South south east African countries का नाम है जिम्बाब्वे। ओके, इसका नाम क्या बेटा? जिम्बाब्वे। ओके, इसने गोल्ड कॉइन को लीगल टेंडर घोषित कर दिया। ओके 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 ओके, अभी तक हम लोगों ने देखा था कि बिटकॉइन को कंट्रीज ने लीगल टेंडर घोषित किया था, ठीक है, समझ रहे नहीं समझ रहे? अभी हाल फिलहाल अगर हम लोग बात करते हैं तो कौन-कौन से देश हैं जिन्होंने कि बिटकॉइन को लीगल टेंडर घोषित किया, कोई बता सकता है? सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक है सर, उसने बिटकॉइन को लीगल टेंडर घोषित किया था। अच्छा, ये दूसरा देश था जिसने कि लीगल टेंडर घोषित किया था। पहला देश कौन सा है जिसने कि लीगल टेंडर घोषित किया था बिटकॉइन को, जरा बताइए, इस न्यूज पे तब आऊंगा मैं। फर्स्ट कंट्री जिसने लीगल टेंडर को, तो अल सल्वाडोर याद रखना, अल सल्वाडोर फर्स्ट कंट्री था जिसने कि बिटकॉइन को लीगल टेंडर घोषित किया। और उसके बाद अगर बात करते हैं तो सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक। ओके, अब जरा समझते हैं, जो दोस्त बढ़ती हुई मुद्रास्फीति हाइपर इन्फ्लेशन है देश में, उसे टैकल करने के लिए गोल्ड कॉइन्स को लीगल टेंडर घोषित किया जिम्बाब्वे ने। Okay, name of the gold coin is Mosi o Tunya. Okay, नाम क्या बेटा? मौसी ओ तुनिया। तो इनको इनकी मौसी से ये इंस्पायर हुए होंगे, इसलिए इसका नाम है बेटा मौसी ओ तुनिया। मजाक कर रहा हूं, मौसी ओ तुनिया इसका नाम हो गया। गोल्ड कॉइन को लीगल टेंडर जिम्बाब्वे ने घोषित किया है। ओके, इसको लिक्विड असेट स्टेटस दिया गया है। नेक्स्ट, 2024 के जो पेरिस ओलंपिक है, ओके, उसके ऑर्गेनाइजर्स ने गेम्स, गेम्स वाइड ओपन इसको ऑफिशियल स्लोगन घोषित कर दिया। मतलब कहने का सिंपल शब्दों में अर्थ यह है कि जो 2024 में ओलंपिक होने वाले, 2024 के जो ओलंपिक होंगे ये कहां पर होंगे? फ्रांस के पेरिस में, ओके। 2028 के कहां पर होंगे सर? यूएस के कैलिफोर्निया में, लॉस एंजल्स में। और 2032 के कहां पर होंगे सर? ये ऑस्ट्रेलिया में होंगे, ऑस्ट्रेलिया में। ये ओलंपिक हो गए कौन से? Summer Olympic. Sir winter Olympic की बात करते हैं तो ये 2026 में कहां पर होगा? इटली के मिलन कॉर्टिना दे एम्पेजो में रहेगा, इटली, इटली के मिलन कॉर्टिना दे एम्पेजो में। तो 2024 का जो ओलंपिक रहने वाला, जो कि समर ओलंपिक है, इसका जो official slogan it is games wide open, okay, games wide open. मजा आ गया, क्लियर है भाई, games wide open, fine. Next देखना, प्रीवियसली 1900 में और 1924 में पेरिस ने होस्ट किया था। अब पेरिस समर ओलंपिक को तीसरी दफा 2024 में होस्ट करने जा रहा है, तीसरी दफा, ओके, पहली दफा देखूं तुझे, ठीक है, अब तीसरी दफा देखना पड़ेगा यहां पर बेटा, चौबीस, दो हजार चौबीस, ओके। सीनियर साइंटिस्ट, इनका नाम है हिमांशु पाठक, इनको Indian Council of Agriculture Research का डायरेक्टर जनरल बनाया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज हो गई, ICAR, okay, Indian Council of Agriculture Research. Simple simple बात करें तो न्यूज ये है, डायरेक्ट याद रखनी है कि Indian Council of Agriculture Research के डायरेक्टर जनरल कौन है अब, इनका नाम है हिमांशु पाठक, और ये Department of Agriculture Research and Education में बतौर सेक्रेटरी भी काम करेंगे। 16 जुलाई 1929, ओके, ये क्या रहा था? ये इसका फाउंडेशन ईयर है, fine, foundation year. 94th foundation day sixteen of July को सेलिब्रेट किया गया। मैंने जुलाई के इंपॉर्टेंट डेज भी करा दिए दोस्त, कल या परसों करा दिए थे, एक बार उस सेशन को भी देख लीजिएगा, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? न्यू दिल्ली में इसका मुख्यालय स्थित है। नेक्स्ट देखते हैं, वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग जो वीक है ये हर साल 1 से लेकर 7 अगस्त तक मनाया जाता है, तो इस साल भी मनाया जा रहा है 1 से लेकर 7 अगस्त तक world breast feeding week, okay, world breast feeding week. Done मेरे भाई, क्लियर। आज का सेशन कैसा लगा, कंटेंट कैसा लगा, प्लीज जरूर शेयर करिएगा मेरे भाई। कल आपको बहुत सारे कंपाइलेशन मिलने जा रहे हैं, कल का दिन इन, इन द, मतलब इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ कंपाइलेशन काफी कुछ आपको मिलेगा, ठीक है। आज के सेशन के व्यू जरूर शेयर करिएगा। तो ये रहा overall session, I hope clear रहा होगा मेरे दोस्त, एक एक एमसीक्यू, एक एक एक्सप्लेनेशन, एक एक एडिशनल इंफॉर्मेशन, ओके। अब इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है वो ये है कि स्टिल डबल वैलिडिटी ऑन है। मेरी आपसे गुजारिश रहेगी जितने भी विद्यार्थी ऐसे हैं जो बिल्कुल बिगिनर हैं, ओके, जिनको ये जो इस साल एग्जाम के लिए जा रहे हैं, प्लीज यार मेरे दोस्त किसी एक मेंबरशिप में जरूर एनरोल कराइए, क्योंकि हमारे जितने भी फैकल्टीज हैं, maths, reasoning, English, general awareness, सभी के ऑल फैकल्टीज की ऑल क्लासेस आपको मेंबरशिप में मिलती है। लाइक bank महापैक, इसमें आपको bank रिलेटेड, इंश्योरेंस रिलेटेड सभी फैकल्टी के सभी बैचेस मिलेंगे, ओके।
Bank रिलेटेड, इंश्योरेंस रिलेटेड। आज सिक्स मंथ वाला bank महापैक आपको एक्स्ट्रा सिक्स मंथ यानी ट्वेल्व मंथ के साथ मिल रहा है and today is the last day, और ये पड़ेगा आपको थ्री फोर वन जीरो का। कैसे लेना वो भी बताता हूं। वाई वन सिक्स एट कोड आपको इसमें लगाना है। जो ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व मंथ वाला bank महापैक है ये पड़ेगा फोर टू नाइन जीरो का, ओके, बयालीस सौ नब्बे रुपए का। फाइन, इसमें भी सभी फैकल्टी की सभी क्लासेस मिलेंगी, लाइव क्लासेस मिलेंगी, वीडियो कोर्सेज मिलेंगी, इवन टेस्ट सीरीज भी है, टेस्ट सीरीज अलग से नहीं लेनी, ई बुक्स भी आपको इसमें अवेलेबल कराई गई हैं। ओके, इवन आपको personality development classes, interview class सब कुछ अभी दिखा देता हूं, एक बार डिटेल में देख लेते हैं। इसके अलावा bank महापैक प्लस में bank रिलेटेड जितनी भी न्यूज है, ठीक है, bank रिलेटेड जितनी भी क्लासेस है वो तो मिलेंगी, इंश्योरेंस रिलेटेड मिलेंगी, प्लस रेगुलेटरी बॉडी रिलेटेड भी मिलेंगी। रेगुलेटरी बॉडी में आपके आ गए NABARD, SEBI, SIDBI, SO exam, RBI grade B, okay, Coal India, इन सभी के बैचेस आपको bank महापैक प्लस में मिल रहे हैं। ये आपको फाइव टू फाइव एट का पड़ेगा, सिक्स प्लस सिक्स मंथ वाला, एंड ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व वाला बेटा डबल सिक्स डबल नाइन का पड़ेगा। फाइन, इसमें आपको मेरा वॉरियर बैच भी मिलेगा, which is a dream batch, okay, जो कि मेरा एक ड्रीम बैच है मेरे दोस्त। इसमें आपको वॉरियर फोर पॉइंट जीरो, थ्री पॉइंट जीरो मिल रहा है। फाइनेंशियल अवेयरनेस के लिए मंथली Current Affairs दे रहा हूं मैं आपको। इसमें मंथली Current Affairs जून की क्लासेस आपकी कल ट्यूसडे है, कल से स्टार्ट होने वाली हैं। फाइनेंशियल अवेयरनेस की क्लासेस डेली बेसिस पे चल रही है मेरे भाई। Current Affairs एमसीक्यूज आपको इसमें मिल रहे हैं, स्टैटिक gk, ये कंप्लीट बैच है दोस्त जो आपके अपकमिंग एग्जाम को दोस्त टैकल करेगा, ओके, कवर करेगा। तो ये भी आपका bank महापैक का पार्ट है, अलग से भी ले सकते हैं, इसमें एनरोल करा सकते हैं। कोड इसके लिए Y one six eight, okay. Process ये है, आप adda247 वेबसाइट पे जा सकते हैं, adda247.com या फिर adda247 application. But I will suggest कि आप एप्लीकेशन से लें, क्योंकि एप्लीकेशन में जब आप कोड लगाएंगे अपने भाई का, मेरा कोड लगाएंगे वाई वन सिक्स एट, तो इस पे आपको सेवेंटी सेवन परसेंट डिस्काउंट तो मिलेगा जो वेबसाइट पे भी है, बट एक एक्स्ट्रा परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। उसका रीजन है, जब आप कॉइन लगाएंगे एक ऑप्शन आएगा, जैसे कोड लगाएंगे वहां आपको कॉइन और ऑप्शन मिलेगा, कॉइन सेलेक्ट कर लेना, कोड लगाना, कोड पे सेवेंटी सेवन, कॉइन पे वन परसेंट एक्स्ट्रा, सेवेंटी एट परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। कृपया करके मेरे भाई इसी कोड का इस्तेमाल करिएगा, ठीक है। एक आध आपको बोलेंगे phone call and all call आए से मेरे दोस्त, उसको ध्यान रखना, अपने भाई का ही कोड आपको लगाना है, ठीक है। एफर्ट मेरे ध्यान भी रखना आप लोग, ठीक है। आई होप यार सारी चीजें क्लियर रही होंगी। कैसा कंटेंट लगा एक बार शेयर करना। आज मुलाकात करेंगे हम लोग दोस्त बारह बजे, बट उससे पहले दस बजे वॉरियर प्रो क्लास में, ओके। तो आज के लिए डबल वैलिडिटी और एक्सटेंड हुआ है तो उसका ध्यान रखते हैं, ओके। थैंक यू दोस्तों।